बच्चों, आज की क्लास में हम लोग कार्बन और उसके यौगिकों के बारे में स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टूडेंट्स हम लोग देखते हैं कि जो हमारा पिछला अध्याय था, हमने पिछले अध्याय में क्या क्या स्टडी किया और उसके बाद आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कार्बन एवं उसके यौगिक। चलिए हम लोग देखते हैं। पिछले अध्याय में हमने अनेक ऐसे यौगिकों का अध्ययन किया जो हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं। तो जो हमारा पिछला अध्याय था, हमने कुछ ऐसे यौगिक यौगिकों के बारे में अध्ययन किया जो हमारे लिए महत्वपूर्ण थे। और इस अध्याय में हम कुछ अन्य रोचक यौगिकों एवं उनके गुणधर्मों के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों, यहाँ पर ये जो हमारा चैप्टर है, इसमें भी हम लोग कुछ महत्वपूर्ण और रोचक यौगिकों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं। यहाँ पर हम एक तत्व के रूप में, एक तत्व के रूप में जो कार्बन है, कार्बन का भी अध्ययन करेंगे, जिसका हमारे लिए तात्विक एवं संयुक्त दोनों रूपे रूपों में महत्व होता है। कार्बन हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, इस चीज को हम लोग इस क्लास में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग देखते हैं। तो एक क्रियाकलाप करना है आप लोगों को। क्रियाकलाप क्या करना है आप लोग पढ़िए। सुबह से आपने जिन वस्तुओं का उपयोग अथवा उपभोग किया, जिन भी सामानों का आपने उपयोग किया है या फिर जिनको आपने ग्रहण किया, जिनका आपने उपभोग किया है, उनमें से दस वस्तुओं की सूची बनाना है आपको। इस सूची को अपने सहपाठियों द्वारा बनाई गई सूची के साथ आपको मिलाना है और सभी वस्तुओं को साथ में दी गई सारणी में वर्गीकृत करना है। एक से अधिक सामग्रियों से बनी वस्तुओं को सारणी के उपयुक्त स्तंभों में रखना है। तो स्टूडेंट्स, जो टेबल आपको बनाना है कुछ इस तरीके से बनाना है। एक टेबल में आपको धातु से बनी हुई वस्तुओं को रखना है और जो दूसरा टेबल है, दूसरे टेबल में आप लोगों को कांच अथवा मिट्टी से बनी हुई वस्तुओं को रखना है और जो तीसरा हमारा टेबल होगा, तीसरे टेबल में इन चीज़ों से जो अलग होगा उसको हमें रखना है। तो इस तरीके से आप लोग टेबल बनाना। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आपके द्वारा भरी गई उपरोक्त सारणी के अंतिम स्तंभ में आने वाली वस्तुओं पर ध्यान दीजिएगा। कुछ हमारी वस्तुएँ ऐसी होंगी जो धातुओं से बनी होंगी, कुछ ऐसी होंगी जो कांच तथा मिट्टी से बनी होंगी, लेकिन जो हमारा तीसरा टेबल होगा, तीसरे टेबल में हमारे पास कुछ ऐसे वस्तुएँ होंगी जो इन दोनों में से किसी से भी नहीं बनी होंगी। तो वो जो तीसरा टेबल हमारा बनेगा उस पर आपको ध्यान देना है। आपके शिक्षक आपको बताएँगे कि इनमें से अधिकांश वस्तुएँ कार्बन यौगिकों से बनी हैं। इसका परीक्षण करने के लिए आप कौन सी विधि सोच सकते हैं?
कार्बन से युक्त यौगिक को जलाने पर क्या उत्पाद मिलेगा? अब जो भी हमारे पदार्थ हैं जो कार्बन से बने हुए हैं, जो भी हमारे यौगिक हैं कार्बन से बने हुए हैं, तो इनको अगर हम जलाते हैं तो क्या होगा? इनको जलाने पर हमें उत्पाद के रूप में क्या मिलेगा? क्या आप इसकी पुष्टि करने वाले किसी परीक्षण को जानते हैं? चलिए, आपकी जो सूची बनी होगी उसमें आपने कुछ इसी तरीके के जो सामान होंगे उनको फिलअप किया होगा, भरा होगा। भोजन हो सकते हैं, कपड़े होंगे, दवाएं, पुस्तकों आदि अनेक वस्तुएं इस सर्वतोमुखी तत्व कार्बन पर आधारित होती हैं। ये जो सारी वस्तुएं हैं जो आप भोजन ग्रहण करते हो, जो कपड़े आप पहनते हो, जिन दवाओं का आप प्रयोग करते हो, जिन पुस्तकों से आप पढ़ाई करते हो, जिस पेन से आप लोग लिखते हो, ठीक है, पुस्तकें आदि अनेक वस्तुएं जो पेंसिल आप यूज करते हो, वस्तुएं इस सर्वतोमुखी कार्बन पर आधारित होती हैं। ये जो सारी वस्तुएं हैं ये किससे पर आधारित होती हैं? कार्बन पर आधारित होती हैं। इनके अतिरिक्त सभी सजीव संरचनाएं, सभी सजीव संरचनाएं कार्बन पर आधारित होती हैं। हम और आप भी कार्बन पर आधारित हैं। भूपर्पटी तथा वायुमंडल में अत्यंत अल्प मात्रा में कार्बन उपस्थित है। जो हमारी भूपर्पटी है, जो हमारा वायुमंडल है, हमारे वायुमंडल में जो कार्बन है बहुत कम मात्रा में उपस्थित है। भूपर्पटी में खनिजों, जो हमारे खनिज हैं जैसे कि कार्बोनेट हो गया, हाइड्रोकार्बोनेट हो गया, कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, इनके रूप में जो कार्बन है 0.02% कार्बन उपस्थित है। कितना उपस्थित है? सिर्फ और सिर्फ 0.02% कार्बन। और वायुमंडल की अगर हम लोग बात करें तो जो हमारा वायुमंडल है, वायुमंडल में कार्बन कितना परसेंट उपस्थित है? 0.03% कार्बन हमारा वायुमंडल में उपस्थित है। और अगर हम लोग भूपर्पटी की बात करें तो जो भूपर्पटी है, भूपर्पटी में कितना प्रतिशत कार्बन उपलब्ध है? 0.02 प्रतिशत। ये हमारी कहाँ पे? भूपर्पटी में है। समझ गए स्टूडेंट्स? भूपर्पटी में 0.02% कार्बन, 0.03% कार्बन हमारा वायुमंडल में उपस्थित है। और जो कार्बन पर आधारित अगर हम लोग वस्तुओं की बात करें तो अभी हमने डिस्कस किया, जो आपकी बुक है, आपका पेंसिल है, जिस भोजन को आप खाते हैं, जो कपड़ा आप पहनते हैं, या फिर सारे सजीवों की अगर हम बात करें तो ये सब किस पर आधारित होते हैं? कार्बन पर आधारित होते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आप लोग समझ गए होंगे कि कार्बन का कितना अहम रोल है।
आगे देखिए, प्रकृति में इतनी अल्प मात्रा में कार्बन उपस्थित होने के बावजूद जो हमारा पृथ्वी है, कितना कम मात्रा में कार्बन उपस्थित है, देखिए 0.02 परसेंट, zero point zero three percent है। इतना कम मात्रा में, अल्प मात्रा में कार्बन उपस्थित होने के बावजूद कार्बन का अत्यधिक महत्व है। इस अध्याय में हम कार्बन के इन गुणों का अध्ययन करेंगे जिनके कारण कार्बन इतना महत्वपूर्ण है। हम लोग कार्बन के उस गुण का अध्ययन करेंगे जिसके कारण जो कार्बन है इतना अधिक महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं स्टूडेंट्स। कार्बन में जो आबंधन होता है वो सहसंयोजी आबंध होता है। कैसा आबंध होता है? सहसंयोजी आबंध होता है। सहसंयोजी आबंध क्या है, हम लोग चलिए इसका अध्ययन करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो हमारा पिछला अध्याय था, पिछले अध्याय में हमने आयनिक यौगिकों के गुणधर्मों का अध्ययन किया था। जो हमारे आयनिक यौगिक होते हैं, आयनिक यौगिकों के जो गुणधर्म थे, आयनिक यौगिकों के गुणधर्मों का हमने अध्ययन किया, गुणधर्मों का हमने अध्ययन किया है। हमने देखा कि जो आयनिक यौगिक होते थे, आयनिक यौगिकों के जो गलनांक हैं और इनके जो क्वथनांक हैं, इनके गलनांक और क्वथनांक कितने के, कै, कैसे होते थे? उच्च होते थे। तथा ये विलयन में अथवा गलित अवस्था में, विलयन अथवा गलित अवस्था में विद्युत का क्या करते थे? विद्युत का चालन करते थे। विद्युत विद्युत का चालन करते हैं। हमने देखा कि जो आयनिक यौगिक हैं, आयनिक यौगिकों में आबंधन की जो प्रकृति है, आवन आबंधन की प्रकृति इन गुण धर्मों की व्याख्या करती है। जैसा कि हमने अध्याय टू में देखा, अधिकांश कार्बन यौगिक अच्छे विद्युत चालक नहीं होते। जो हमारा अध्याय टू था, अध्याय टू में हमने देखा कि अधिकांश जो कार्बनिक यौगिक थे, कार्बनिक यौगिक अच्छे विद्युत के चालक नहीं होते हैं। उपरोक्त यौगिकों के क्वथनांक एवं गोलना गलनांक जो आयनिक यौगिकों के क्वथनांक तथा गलनांक की तुलना में काफी कम है। अध्याय तीन के आंकड़ों के आधार पर इस निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि इन परमाणुओं के बीच प्रबल आकर्षण बल नहीं है, चूंकि ये यौगिक अधिकांशतः विद्युत के कुचालक होते हैं। अतः हम इस निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि इन यौगिकों के आबंधन से किसी आयन की उत्पत्ति नहीं होती है।
आगे देखिए स्टूडेंट्स, कक्षा नौ में आपने क्या स्टडी किया उसको भी थोड़ा सा समझ लीजिए। कक्षा नौ में हमने विभिन्न तत्वों की संयोजन क्षमता, जो हमारे अलग अलग प्रकार के तत्व थे, तो इनकी जो संयोजन क्षमता है, इनकी जो संयोजकता है तथा इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या पर निर्भरता के बारे में अध्ययन किया। जो तत्व है, तत्वों की संयोजन क्षमता, संयोजकता, इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर इनकी निर्भरता के बारे में हमने अध्ययन किया। अब हम कार्बन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में अध्ययन करेंगे। हम लोग किसका अध्ययन करेंगे? कार्बन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, कार्बन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में अध्ययन करेंगे अध्ययन करेंगे। कार्बन की परमाणु संख्या कितनी है? छः है। कार्बन के विभिन्न कक्षों में इलेक्ट्रॉनों का वितरण कैसे होगा, कार्बन में कितने संयोजकता इलेक्ट्रॉन होंगे, हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए, जो हमारा कार्बन होता है, कार्बन की जो परमाणु क्रमांक होता है कितना होता है? सिक्स होता है। अब कार्बन का परमाणु क्रमांक सिक्स है तो परमाणु क्रमांक कितना है? सिक्स है। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? इलेक्ट्रॉनों की संख्या सिक्स होगी। प्रोटॉन कितने होंगे? प्रोटॉनों की संख्या भी कितनी होगी? सिक्स होगी। सिक्स इलेक्ट्रॉन और सिक्स प्रोटॉन होंगे, ठीक है। आगे देखिए, हम जानते हैं कि बाह्य कोश को पूरी तरह भर देने से अर्थात उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त करने की प्रवृत्ति के आधार पर तत्वों की अभिक्रियाशीलता समझाई जाती है। जो तत्व होते हैं, तत्वों की अभिक्रियाशीलता जो होती है, जैसे समझिए हमारे पास कोई तत्व है, तत्व के रूप में हमने कार्बन लिया और कार्बन का जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो हमारे पास कोश कितने होते हैं? देखिए के एल एम एन हमारे पास कोश होता है और जो कोश हैं, के कोश में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। एल कोश की बात करें तो एल कोश में अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। एम कोश की बात करें तो एम कोश में अधिकतम अठारह इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। और अगर हम लोग एन कोश की बात करें तो एन कोश में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? बत्तीस होती है। अब ये जो हमारे पास कार्बन है, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना है? सिक्स है। तो ये जो कार्बन का परमाणु क्रमांक सिक्स है, हम लोग इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं। देखिए इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो जाएगा? के कोश में कितना इलेक्ट्रॉन जाएगा? दो। अब बचा कितना? चार। तो चार इलेक्ट्रॉन हमारा किस कोश में जाएगा? एल कोश में जाएगा। अब आप लोग समझिए, एल में हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? एट इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। जैसे ही एट इलेक्ट्रॉन इसमें होगा तो इसका अष्टक क्या हो जाएगा? पूरा हो जाएगा। तो अभी तो इसका अष्टक पूरा नहीं है, या तो ये चार इलेक्ट्रॉन त्यागे तब उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त करेगा, यानी कि तब स्टेबल होगा, या फिर चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे। लेकिन इसके पास समस्या क्या होती है, आप लोग इसको पढ़िए, ठीक है।
आयनिक यौगिक बनाने वाले तत्व सबसे बाहरी कोश से इलेक्ट्रॉन प्राप्त करके उनका ह्रास करके इससे प्राप्त करते हैं। कार्बन के सबसे बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। जैसा कि यहाँ पे हमने देखा कि एक कार्बन का बाहरी कोश है और कार्बन के बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब देखिए, तथा उस उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त करने के लिए, किस गैस विन्यास को? उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त करने के लिए इसको चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने या खोने की आवश्यकता होती है। अब अगर ये चाहे अपना स्टेप पूरा करना तो इसको तो चार इलेक्ट्रॉन लेना पड़ेगा, लेकिन अगर ये चार इलेक्ट्रॉन त्याग दे तब भी ये स्टेबल हो सकता है। यदि इन्हें इलेक्ट्रॉनों को प्राप्त करना या खोना हो तो क्या होगा? देखिए, ये चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त करेगा। अब समझिए, कार्बन चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर रहा है तो चार इलेक्ट्रॉन लेगा तो इसके पास क्या हो जाएगा? फोर निगेटिव आयन आएगा, ऋणायन बना लेगा इलेक्ट्रॉन लेकर के, सी फोर माइनस हो जाएगा। ये चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर सी फोर माइनस ऋणायन बना सकता है, लेकिन छह प्रोटॉन, देखिए अब इसमें प्रोटॉनों की संख्या कितनी थी? छह थी। अब अगर ये चार इलेक्ट्रॉन बाहर से और ले लेगा तो चार चार आठ दो दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। कार्बन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या दस हो जाएगी, जबकि प्रोटॉनों की संख्या कितनी है? सिक्स है। तो देखिए क्या हो जाएगा नाभिक के लिए। अब ये जो कार्बन है इसका नाभिक होगा, इसके नाभिक के लिए समस्या क्या आएगी? दस इलेक्ट्रॉन अर्थात चार अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन धारण करना मुश्किल हो सकता है। अब यहाँ पे कार्बन है, समझिए कार्बन का इस न्यूक्लियस है, नाभिक है, इसमें छह इलेक्ट्रॉन छह प्रोटॉन हैं। अब कार्बन को अब उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त करने के लिए चार इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। समझिए चार इलेक्ट्रॉन कहीं से ले ले रहा है, इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या दस हो जाएगी और प्रोटॉनों की संख्या छः है। तो इसका ये जो नाभिक है इसको दस इलेक्ट्रॉन धारण करने में क्या होगी? प्रॉब्लम होगी। धारण करना क्या होता हो सकता है? मुश्किल हो सकता है। आगे देखिए दूसरी, या फिर ये अपना चार इलेक्ट्रॉन क्या करे? त्याग दे, तो चार इलेक्ट्रॉन त्याग करके धनायन बनाएगा। ये चार इलेक्ट्रॉन खोकर, ये जो हमारा कार्बन है चार इलेक्ट्रॉन खोकर, अब समझिए ये जो हमारा कार्बन है ये चार इलेक्ट्रॉन लूज कर दे, चार इलेक्ट्रॉन खोएगा तो इसके पास फोर प्लस आयन हो जाएगा।
फोर प्लस आयन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सिक्स इलेक्ट्रॉन थे और दो इलेक्ट्रॉन बचे हैं, चार निकल चुका है। यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन बचा है, चार निकल चुका है। और प्रोटॉनों की संख्या क्या है? प्रोटॉनों की संख्या तो अभी भी सिक्स है, तो समस्या क्या आएगी इसको देख लीजिए। लेकिन चार इलेक्ट्रॉनों को खोकर छह प्रोटॉन वाले नाभिक में केवल दो इलेक्ट्रॉन का कार्बन धनायन बनाने के लिए अत्यधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी। दो इलेक्ट्रॉनों का कार्बन धनायन बनाने के लिए अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होगी। समझ गए स्टूडेंट्स? कार्बन अपने अन्य परमाणु अथवा अन्य तत्वों के साथ संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करके इस समस्या को सुलझा लेता है। कार्बन ना तो चार इलेक्ट्रॉन त्याग सक रहा है और ना तो चार ये क्या कर पा रहा है। देखिए, ये तो ना तो चार त्याग कर पा रहा है और ना ही चार ग्रहण कर पा रहा है। तो इसको उत्कृष्ट गैस विन्यास करने के लिए क्या करना पड़ता है? ये जो कार्बन है ये इसकी खुद की समस्या है और ये अपनी खुद की समस्या को कहता है कि मैं सुलझा लूँगा। ये कैसे सुलझाता है? अपने ही परमाणु या किसी दूसरे तत्व के परमाणु के साथ क्या कर लेता है? संयोजकता कर। देखिए, कार्बन अपने अन्य परमाणु अथवा अन्य तत्वों के परमाणुओं के साथ संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करता है। समझ लीजिए इसको भी आप लोग समझिए। समझिए हमारे पास कोई कार्बन है, ठीक है, एक इस तरीके से हमारे पास कार्बन है। समझिए हमारे पास क्या है, कार्बन है। समझिए हमारे पास कार्बन है। अब ये जो कार्बन है इसका जो बाहरी कोश है, बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है? चार इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, फोर इलेक्ट्रॉन है। अब हमारे पास कार्बन का कोई दूसरा परमाणु आया, ठीक है, कार्बन का हमारे पास एक परमाणु है, कार्बन का हमने दूसरा परमाणु लिया। चलिए इसको हम इस तरीके से लिखते हैं और इलेक्ट्रॉनों को हम लोग कुछ इस तरीके से शो करते हैं, ठीक है। हमने इसको शो किया तो इसकी जो संयोजकता कोश है इसमें चार इलेक्ट्रॉन हैं, तो ये क्या करेगा? साझेदारी करेगा। अब अगर इसका ये जो चार इलेक्ट्रॉन, ये इसके चार इलेक्ट्रॉनों से साझेदारी कर ले, इसका चार इलेक्ट्रॉन इसके चार इलेक्ट्रॉनों से साझेदारी कर लेगा तो इसका जो अष्टक है वो क्या हो जाएगा? पूरा हो जाएगा। आप समझिए हम, और या फिर ये, ये किसी दूसरे तत्व के परमाणु से साझेदारी करता है। देखिए अब इसका जो बाहरी कोश है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? चार इलेक्ट्रॉन होंगे। अब समझिए इसने हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग बना ली। तो हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? वन होता है। तो हाइड्रोजन को उत्कृष्ट इलेक्ट्रॉनिक गैस विन्यास को प्राप्त करने के लिए इसको भी एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी। तो इसने इसके साथ क्या किया? बॉन्ड बना लिया। हमारे पास कोई दूसरा हाइड्रोजन है, इसके बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन होगा, तो इसने इसके साथ बॉन्डिंग बना ली। और कोई दूसरा इस तरीके से हाइड्रोजन है, इसके बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन होगा, इसके बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन होगा, तो इसने इसके साथ बॉन्डिंग बना ली और इसने इसके साथ बॉन्डिंग बना ली। अब देखिए जो हाइड्रोजन है वो उत्कृष्ट इलेक्ट्रॉनिक गैस विन्यास को प्राप्त कर चुका है, क्योंकि इस, इसने इसका जो बाहरी कोश है वो क्या हो चुका है, भर चुका है। और इसी तरीके से देखिए कार्बन के पास कितने हो गए, दो, दो चार, दो छः, दो आठ, इसका भी अष्टक पूरा हो गया है। और जब इसने हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग बनाई तो हमारे पास यौगिक क्या बना, सी एच फोर, और ए हमारा क्या होता है, मेथेन होता है। तो जो कार्बन है ये अपनी समस्या को कुछ इस तरीके से सुलझाता है। अभी हम लोग आगे स्टडी करेंगे, इतना आप लोग समझते रहिए। अभी केवल कार्बन ही नहीं बल्कि अनेक तत्व भी, जिस तरीके से कार्बन अपनी समस्या सुलझा रहा है, इसी तरीके से और भी दो दूसरे तत्व हैं, दूसरे तत्व हैं भी इसी प्रकार इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करके अणुओं का निर्माण करते हैं। जिन इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी की जाती है वे दोनों परमाणु के बाहरी, देखिए इलेक्ट्रॉनों की जो साझेदारी है वो हमेशा बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉनों से होती है, ठीक है, हमेशा बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉनों से ही होती है। यही बात यहाँ पे कही जा रही है कि हो, ही होते हैं तथा इनके फलस्वरूप दोनों ही परमाणु उत्कृष्ट गैस विन्यास की स्थिति प्राप्त करते हैं। कार्बन के यौगिक, यौगिकों की चर्चा करने से पहले इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से कुछ सामान्य अणुओं को समझते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करते हैं, चलिए हम लोग ये साझेदारी किस तरीके से करते हैं हम लोग इसको भी समझते चलते हैं। तो स्टूडेंट्स आप लोग समझिए, समझिए इस तरीके से। इस तरह से बने अणुओं में सबसे सामान्य अणु हाइड्रोजन का है। इस तरीके से जो अणु बनते हैं इसमें सामान्य कौन सा है? सबसे सामान्य अणु हाइड्रोजन का है। जैसा कि आपने पहले अध्ययन किया है, हाइड्रोजन की परमाणु परमाणु संख्या क्या है? वन है। अतः इसके के कोश में एक इलेक्ट्रॉन है, जो हाइड्रोजन है। देखिए हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? वन होता है। तो वन है तो ए वन इलेक्ट्रॉन किस कोश में जाएगा? के कोश में जाएगा। हमारे पास कोश कौन कौन सा होता है? के होता है, एल होता है, एम होता है, एन होता है। के में अगर हम लोग इलेक्ट्रॉनों की संख्या की बात करें तो अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। अगर हम लोग एल की बात करें तो एल में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? आठ होती है। अगर हम लोग एम कोष की बात करें तो एम कोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? अठारह होती है। अगर हम लोग एन कोष की बात करें तो एन कोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या बत्तीस होती है। अब यहाँ पर हाइड्रोजन के पास देखिए के कोष में दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, लेकिन इसमें कितना है? वन है, यानी कि इसने अभी उत्कृष्ट जो इलेक्ट्रॉनिक गैस विन्यास होता है इसको प्राप्त नहीं किया है, यानी कि ये स्टेबल नहीं है। स्टेबल होने के लिए जो हमारा हाइड्रोजन होता है क्या करता है? बॉन्डिंग बनाता है। क्या करता है? बॉन्डिंग बनाता है, समझिए। तथा के कोष को भरने के लिए इसको एक और इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है। अभी के कोष में एक ही इलेक्ट्रॉन है और इसको भरने के लिए इसको एक इलेक्ट्रॉन की और आवश्यकता होती है। तो हमारे पास एक हाइड्रोजन परमाणु है, जब एक हाइड्रोजन परमाणु और कोई दूसरा हाइड्रोजन परमाणु है, दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं? अणु बनाते हैं। यहाँ से अणु परमाणु भी आप लोग समझ सकते हैं। ए हमारा हाइड्रोजन क्या है? एक परमाणु है। ए हाइड्रोजन क्या है? एक परमाणु है। इसके पास इसका जो बाहरी कोष है उसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी एक ही इलेक्ट्रॉन है, भी स्टेबलाइज नहीं हुए हैं। तो स्टेबलाइजेशन के लिए क्या करेंगे? हाइड्रोजन का एक परमाणु दूसरे परमाणु के साथ बॉन्डिंग बनाएगा और उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त करते हैं, यानी कि स्टेबलाइज हो जाते हैं। आगे पढ़िए। इसलिए हाइड्रोजन के दो परमाणु अपने इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करते हैं। इसको आप लोग इस तरीके से समझिए, काम चलाना आप लोग समझते हो ना। आप समझिए आप अपनी क्लास में बैठे हुए हो, आप समझिए आप अपनी क्लास में बैठे हुए हो, क्लास में हो पांच लोग, ठीक है। समझिए आपकी एक क्लास है और क्लास में पांच लोग बैठे हुए हैं। ये जो व्यक्ति है, ये जो आपका मित्र है, इसके पास कितना पेन है? दो पेन है। और ये जो मित्र है इसके पास एक पेन है, इसके भी पास एक पेन है और इसके भी पास एक पेन है। और जो जो ए वाला मित्र था ये पेन लेकर के नहीं आया, समझ गए, ये पेन लेकर के नहीं आया, तो अब इसके पास हो जाएगी समस्या। जब आपके टीचर्स आपको पढ़ाएंगे तो नोट करने के लिए इसके पास तो पेन है नहीं, तब इसके पास समस्या आ गई। और ये अपनी समस्या कैसे सुलझाएगा? अपने साथियों से पूछना स्टार्ट करेगा कि क्या आपके पास कोई एक्स्ट्रा पेन है। इनसे पूछा, इनसे पूछा, इनसे पूछा, तो इनके पास भी नहीं था, लेकिन इसके पास एक के अतिरिक्त दूसरी भी पेन है। और जब इसने एक पेन इसको दिया तो एक क्या हो गया, इसके पास भी पेन हो गया। तो इन्होंने साझेदारी करके काम चलाया कि नहीं चलाया? साझेदारी किया, काम चल गया। तो जब काम चल गया तो इसी तरीके से ये लोग भी क्या कर रहे हैं, काम चला रहे हैं, अपने आप को स्टेबलाइज कर रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। करके हाइड्रोजन का अणु H2 बनता है। अब देखिए जब ये बॉन्डिंग बनाएंगे तो एक अणु बनेगा हाइड्रोजन का, और कौन सा अणु बनेगा, H2 बनता है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आगे देखिए स्टूडेंट्स, इसलिए हाइड्रोजन के दो परमाणु अपने इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करके हाइड्रोजन का अणु H2 बनाते हैं। परिणाम स्वरूप हाइड्रोजन का प्रत्येक अणु अपने निकटतम उत्कृष्ट गैस हीलियम के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को प्राप्त करता है, जिसके के कोष में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। संयोजकता इलेक्ट्रॉन दर्शाने के लिए हम बिंदुओं अथवा क्रॉस का उपयोग करते हैं। समझिए, संयोजकता इलेक्ट्रॉन आपको दिखाना है तो हाइड्रोजन के पास संयोजकता कितनी होती है, वन ही होती है। तो इसको आप लोग इस संयोजक, जो संयोजक इलेक्ट्रॉन है उसको आप लोग इस क्रॉस साइन के माध्यम से दिखा सकते हो, या फिर आप लोग इस डॉट के द्वारा भी दिखा सकते हो। ठीक है, इन दोनों में से किसी भी तरीके से आप लोग दिखा सकते हो। आगे देखिए, इलेक्ट्रॉन के सहभागी युग्म हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच सहसंयोजी एक आबंध बनाते हैं। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो आबंध बनाते हैं, क्या बनाते हैं, सहसंयोजी आबंध, यानी कि बॉन्ड बनाते हैं। इस आबंध को दो परमाणुओं के बीच एक रेखा के द्वारा भी व्यक्त किया जाता है। आप समझिए, ये हाइड्रोजन है, इसके पास संयोजक इलेक्ट्रॉनों की संख्या वन है, इसके भी पास वन है, तो इसने इसके साथ इस तरीके से बॉन्डिंग कर ली। तो यही जो लाइन है यही क्या कहलाता है, आबंध कहलाता है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। जैसा कि चित्र चार दशमलव दो में दर्शाया गया, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिखाया गया है, ये देखिए आबंध दिखाया गया है। चलिए आगे देखिए, क्लोरीन की परमाणु संख्या कितनी है, सत्रह है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तथा संयोजकता क्या होगी? क्लोरीन द्विपरमाणु अणु Cl2 बनाती है। क्या आप इस अणु की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बना सकते हैं? याद रखिए कि केवल संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन को ही चित्रित करने की आवश्यकता है। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए वर्क दिया गया है, आप लोग इस वर्क को करना। जो क्लोरीन है, क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, सत्रह होता है। अगर हम लोग इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो दो आठ दस सात सत्रह होता है। अब क्लोरीन क्या करेगा, देखिए यहाँ पे क्लोरीन है, ये हमारे क्या है, क्लोरीन है, और हमें सी एल टू बनाना है, ठीक है। तो इस क्लोरीन के पास क्लोरीन क्या काम करेगा, एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, तो इसका क्या हो जाएगा, अष्टक पूरा हो जाएगा। देखिए दो आठ यहाँ पे सात है, अगर इसको एक इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो ये उत्कृष्ट गैस विन्यास को प्राप्त कर लेगा। तो इसके लिए क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा, एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ग्रहण करेगा, तो ऋणायन बनाएगा। और इसी तरीके से इसके पास अगर हम लोग संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या की बात करें या फिर इसके संयोजकता की बात करें तो क्या होगी, वन। और इस तरीके से इसके बीच में जो बॉन्डिंग बनेगी ये हमारा आबंध बनेगा। और अब इसका अष्टक पूरा हो गया, इसने इसके साथ बॉन्डिंग कर ली ना, तो सी एल सी एल हमारा क्या हो जाएगा, सी एल टू। जब क्लोरीन परमाणु ने क्लोरीन परमाणु से आबंध बनाया, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करी, तो हमारे पास एक अणु बना और अणु क्या है, सी एल टू है। आगे देखिए, ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच द्वि आबंध का बनना दिखाई देता है। ऑक्सीजन के, देखिए अब तक हमने सिंगल एकल आबंध की बात करी, ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन के दो परमाणुओं के बीच द्वि आबंध का बनना दिखाई देता है। अगर हम लोग ऑक्सीजन के दो परमाणु लें, समझिए हमारे पास ऑक्सीजन इस तरीके से है, ठीक है, और यहाँ पे ऑक्सीजन है, ए ऑक्सीजन का एक परमाणु है, ए ऑक्सीजन का एक परमाणु है। तो सबसे पहले आपको ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक पता होना चाहिए। तो ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, आठ होता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो छः हो जाएगा। बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, सिक्स है। ये छह इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं कर, त्याग नहीं सकता। एक क्या काम करेगा, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके अपना अष्टक पूरा करेगा, यानी कि ऋणायन बनाता है। दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ऋणायन ही तो बनाएगा। तो अगर हम लोग इसके संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या की बात करें तो संयोजी इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, दो होते हैं। अगर हम लोग इसके संयोजकता की बात करें, संयोजकता दो हो गई। अब अष्टक पूरा करने के लिए क्या करेंगे, ये इलेक्ट्रॉनों की कुछ इस तरीके से साझेदारी करेंगे। और आपको यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड दिखा, द्विबंध दिखा, और यही क्या है, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड यानी कि द्विबंध। देखिए इस तरीके से इसके साथ ये साझेदारी हो जाएगी और ये हमारे पास बन क्या जाएगा, ओ टू, ऑक्सीजन का एक अणु बनता है। चलिए देखिए ऐसा इसलिए होता है, क्यों होता है ऐसा? इसलिए होता है क्योंकि ऑक्सीजन के परमाणु एल कोश में, देखिए एक हमारे पास के कोश में दो इलेक्ट्रॉन, एल कोश में सिक्स इलेक्ट्रॉन है। अष्टक पूरा करना है तो दो इलेक्ट्रॉन भाई ग्रहण करेगा, यही बात हो रही, समझ लीजिए यहीं से, क्योंकि ऑक्सीजन के परमाणु एल कोश में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऑक्सीजन की परमाणु संख्या पता होनी चाहिए आपको कितनी है, आठ है। आप लोग एक से लेकर के तीस तक परमाणु क्रमांक याद कर लीजिए, एक से तीस तक के तत्वों के जो परमाणु क्रमांक हैं आप लोग याद कर लीजिए। तथा इसे अष्टक पूरा करने के लिए दो और इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है। कितने इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है? दो और इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है, जैसा कि अभी हमने चर्चा करी। अतः ऑक्सीजन का प्रत्येक परमाणु ऑक्सीजन के अन्य परमाणु के साथ दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करता है। अभी जब हमने हाइड्रोजन की बात करी, हमने क्लोरीन की बात करी, तो इसमें जो साझेदारी है वो एक एक इलेक्ट्रॉन की हो रही थी, लेकिन ये जो हमने ऑक्सीजन वाला पढ़ा इसमें हमारी इलेक्ट्रॉनों की कितने इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी हो, दो दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी हो रही है। और दो दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से हमारे पास कैसा बंध बन रहा है, यहाँ पे देखिए एक बंध, यहाँ पे देखिए एकल बंध था ना, और यहाँ पे एक बंध, दो बंध, तो यहाँ पे हमारे पास डबल बॉन्ड यानी कि दो बंध बन रहा है। समझ रहे हो स्टूडेंट्स आप लोग? आगे देखिए, जिससे हमें चित्र चार दशमलव तीन के अनुसार, यहाँ पे फोर पॉइंट थ्री है देखिए, चार दशमलव तीन के अनुसार संरचना प्राप्त होती है। कुछ इस तरीके से हमें संरचना प्राप्त होती है, देखिए बॉन्डिंग हो गई है, और यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमें संरचना प्राप्त होती है, जैसा कि अभी हमने यहाँ पे देखा। ऑक्सीजन के प्रत्येक परमाणु के द्वारा प्रदत्त किए गए दो इलेक्ट्रॉनों से इलेक्ट्रॉनों के दो सहभागी युग्म प्राप्त होता है। इसे दो परमाणुओं के बीच द्विबंध बनना कहते हैं। कौन सा बंध? द्विआबंध बनना कहते हैं। द्विआबंध बनना क्या हो गया, समझ गए स्टूडेंट्स आप लोग? जब दो दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है तो इससे जो बंध बनता है वो द्विबंध होता है। क्या अब आप जल के अणु को चित्रित कर सकते हैं जिसमें ऑक्सीजन के एक परमाणु एवं हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच आबंधन की प्रकृति को दर्शाया गया हो? इस अणु में एक आबंध अथवा द्विआबंध ये आपको बताना है। तो इसको स्टूडेंट्स आप लोग करना। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आगे देखिए आप लोग, आगे देखिए, नाइट्रोजन के द्वि परमाणु अणु में, अब हम लोग नाइट्रोजन की बात कर रहे हैं। नाइट्रोजन के द्वि परमाणु यानी कि नाइट्रोजन का हमारे पास कितना परमाणु है? दो परमाणु। एक परमाणु ए हो गया और एक परमाणु ए हो गया। स्टूडेंट्स अणु क्या होता है, परमाणु क्या होता है, परमाणु क्रमांक क्या होता है, ये सारी चीजें आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में पढ़ी है, आप लोग एक बार रिवाइज कर लेना।
तो यहाँ पर देखिए, क्योंकि जब तक आप लोग शब्दों को नहीं समझ पाओगे तब तक केमिस्ट्री समझ में नहीं आएगी। साइंस पढ़ना है तो हर एक शब्द पर आपको ध्यान देना होगा। आगे देखिए, नाइट्रोजन के द्विपरमाणुक अणु में कैसा आबंध होगा? कैसा आबंध होगा ये हमें बताना है। नाइट्रोजन की परमाणु संख्या कितनी होती है? सात होती है। अब नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? सात होता है। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका करेंगे कितना हो जाएगा? दो पाँच। अब देखिए, ये जो नाइट्रोजन है ये पाँच इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं कर सकता, ये तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर सकता है। ठीक है, कितने इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा? तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके ऋणायन बनाएगा। अब इसको तीन इलेक्ट्रॉन तो चाहिए, तो चलिए हम लोग इसको दर्शाते देखिए, बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है? इसके पाँच इलेक्ट्रॉन हैं, ये तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा। तो चलिए आप लोग नाइट्रोजन को देखिए, हमने तीन इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ पे शो किया और बाकी दो यहाँ पे, और आप लोग इसको भी राइट कर दीजिए। जो नाइट्रोजन है इसका तीन इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ पे लिख दिया। अब देखिए, अपना ये अष्टक पूरा करने के लिए क्या करेगा, इसके साथ इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी कुछ इस तरीके से करेगा। देखिए, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी कुछ इस तरीके से करेगा। अब आप लोग यहाँ पे देखिए, दो यहाँ पे है, तीन, दो यहाँ पे है, तीन यहाँ पे, दो तीन पाँच हो गया, और तीन इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करी तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? आठ। अब यहाँ पे देखिए दो है, तीन यहाँ से पाँच, और तीन की साझेदारी करी तो कितना हो गया? आठ। यानी कि अब इनका अष्टक क्या हो चुका पूरा, और यह क्या हो चुके, स्टेबलाइज हो चुके हैं। और इनका जो बॉन्ड बना देखिए, एन ट्रिपल बॉन्ड एन, यही बना। और अगर हम लोग इसकी बात करें तो ये हमारा अणु क्या बना? नाइट्रोजन। तो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्डिंग होती है, ठीक है, त्रिबंध होता है। आगे देखिए, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एवं संयोजन क्षमता क्या होगी? अष्टक प्राप्त करने के लिए नाइट्रोजन के एक अणु में नाइट्रोजन का प्रत्येक परमाणु तीन इलेक्ट्रॉन देता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन के तीन सहभागी युग्म प्राप्त होते हैं। कितने सहभागी युग्म प्राप्त होते हैं? तीन। यहाँ पे देखिए ना, एक दो तीन सहभागी युग्म प्राप्त हो रहे हैं। इसे दो परमाणुओं के बीच त्रिआबंध का बनना कहते हैं। कितने आबंध का बनना कहते हैं? त्रिआबंध का बनना कहते हैं। तो इस तरीके से देखिए त्रिआबंध बन गया है। N2 की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना इसके त्रिबंध के चित्र चार दशमलव चार के अनुसार दर्शाया गया है। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉनों की कुछ इस तरीके से साझेदारी हो गई और यहाँ पे कुछ इस तरीके से त्रिबंध का बनना दिखाया गया है। तो बच्चों आप लोग समझ रहे होंगे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं और चीजों को समझते हैं। आगे आप लोग देखिए, अब हम लोग मीथेन की बात करेंगे। चलिए पढ़िए आप लोग, सारी चीजों को हम लोग समझेंगे।
समझिए, आप लोगों के लिए कुछ वर्क है। यहाँ पे देखिए, अमोनिया के अणु का, अमोनिया के अणु का सूत्र एन एच थ्री है। अगर हम लोग अमोनिया के अणुसूत्र की बात करें तो अमोनिया के अणु का सूत्र क्या है? N H three. N H three हमारा क्या होता है? अमोनिया होता है। तो इसको आप लोग कुछ इस तरीके से भी समझ सकते हो। देखिए, नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन का जो संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या की बात करें, नाइट्रोजन की अगर हम लोग संयोजकता की बात करें तो कितनी होती है? तीन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और इसने क्या किया? तीन हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग बना ली ऐसे, तो हमारा क्या बनता है? अब यहाँ पे देखिए तीन दो पाँच और तीन यहाँ से आठ अष्टक पूरा हो गया, तो हमारे पास बनता क्या है? एन एच थ्री। क्या आप इस अणु की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना को चित्रित कर सकते हैं? कुछ इस तरीके से आपको चित्रित करना, चित्रित कर लीजिएगा, जिसमें यह दर्शाया गया हो कि कैसे सभी चार परमाणुओं को उत्कृष्ट गैस विन्यास की स्थिति प्राप्त हुई। इन अणुओं में एक द्वि अथवा त्रि कौन सा बंध होगा? तो यहाँ पे देखिए कौन सा बंध हमारा बन रहा है, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी हो रही है तो त्रिबंध बन रहा है। आगे देखिए, अब हम मेथेन को देखते हैं। किसको देखेंगे? मेथेन को देखते हैं। मेथेन को देखिए, अब हम मेथेन को देखते हैं जो कार्बन का यौगिक है। मेथेन किसका यौगिक है? कार्बन का यौगिक है। ईंधन के रूप में मेथेन का अधिकाधिक उपयोग होता है तथा यह बायोगैस एवं संपीड़ित प्राकृतिक गैस का प्रमुख घटक है। यह कार्बन के सर्वाधिक सरल यौगिकों में से एक है। अगर हम लोग कार्बन के सर्वाधिक सरल यौगिक की बात करें तो कार्बन का जो सबसे अधिक यानी कि सर्वाधिक सरल यौगिक है वो क्या है? मेथेन है। और मेथेन का सूत्र क्या होता है? सी एच फोर होता है। जैसा कि आप जानते हैं हाइड्रोजन की संयोजकता कितनी है? वन है। कार्बन कितना संयोजक होता है? चतुर्संयोजक होता है, यानी कि इसकी संयोजकता कितनी होती है? चार होती है, क्योंकि इसमें चार संयोजकता इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार। उत्कृष्ट गैस विन्यास की स्थिति को प्राप्त करने के लिए कार्बन इन इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी हाइड्रोजन के चार परमाणुओं के साथ करता है। यहाँ पे देखिए हमारा क्या है? कार्बन है। कार्बन कितना संयोजी तत्व है? संयोजकता कितनी होती है? चार होती है।
तो यहाँ पर जो कार्बन की संयोजकता है उसको यहाँ पे राइट कर दिया गया, यानी कि कार्बन का जो बाहरी कोश है इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या को राइट कर दिया गया है। और हाइड्रोजन के चार परमाणुओं के साथ क्या करता है? आबंध बनाता है। तो प्रत्येक हाइड्रोजन के पास कितने संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं? वन होते हैं। तो इस तरीके से, और इस तरीके से देखिए क्या बना लिया, आबंध बना रहा है यहाँ पे। इस प्रकार दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन के एक युग्म की साझेदारी के द्वारा बनने वाले आबंध सहसंयोजी आबंध कहलाते हैं। सहसंयोजी आबंध वाले। तो इस तरीके से जो बंध बनता है कौन सा बंध होता है? सह सहसंयोजी आबंध कहलाते हैं। सहसंयोजी आबंध वाले अणुओं में भीतर तो क्या होता है? भीतर तो प्रबल आबंध होता है, भीतर तो प्रबल आबंध होता है, लेकिन इनका अंतरा अणुक बल, जो इनका इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, इनका जो अंतरा अणुक बल होता है वो कैसा होता है? दुर्बल होता है, कमजोर होता है, जिसके फलस्वरूप इन यौगिकों के क्वथनांक एवं गलनांक कम होते हैं। परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है और आवेशित कण बनते हैं। सामान्यतः ऐसे सहसंयोजिक यौगिक विद्युत के कुचालक होते हैं। क्या होते हैं? विद्युत के कुचालक होते हैं। तो स्टूडेंट्स, कार्बन आप लोग यहाँ पर भी पढ़ लीजिए, कार्बन के अपर रूप, कार्बन के अपर रूप। प्रकृति में जो कार्बन तत्व है अनेक विभिन्न भौतिक गुणों के साथ विविध रूपों में पाया जाता है। क्या होता है? विविध रूपों में पाया जाता है। हीरा एवं ग्रेफाइट दोनों ही कार्बन के परमाणुओं से बने हैं। अगर हम लोग हीरा की बात करें, अगर हम लोग ग्रेफाइट की बात करें, तो जो हीरा एवं ग्रेफाइट है एक कार्बन के परमाणुओं से मिलकर बने हैं। तो कार्बन के परमाणुओं के परस्पर आबंधन के तरीकों के आधार पर ही इनमें अंतर होता है। किस बात का अंतर होता है? कार्बन के जो परमाणु हैं के परस्पर आबंधन के तरीके, यानी कि इनके जो बॉन्डिंग का तरीका होता है, इनके बॉन्डिंग के तरीकों के आधार पर ही इनमें अंतर होता है। जो बॉन्डिंग का तरीका होता है, जो आबंधन का तरीका होता है, आबंधन के तरीकों के आधार पर इसमें क्या होता है? अंतर होता है। हीरे में कार्बन का प्रत्येक परमाणु ध्यान से सुनिए, हीरे में जो कार्बन होता है, कार्बन का प्रत्येक परमाणु कार्बन के चार अन्य परमाणुओं के साथ आबंधित होता है, जिसमें एक दृढ़ आयामी संरचना बनती है। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, जो कार्बन का एक परमाणु चार अन्य परमाणुओं से क्या होता है, आबंधित होता है, जिसमें एक परमाणु, जिसमें एक दृढ़ आयामी संरचना बनती है। ग्रेफाइट में कार्बन के प्रत्येक परमाणु का आबंधन। अब यहाँ पे ये जो ग्रेफाइट की संरचना बनी हुई है, आप लोग इस ग्रेफाइट की संरचना को देखिए। ग्रेफाइट में कार्बन के प्रत्येक परमाणु का आबंधन कार्बन के तीन अन्य परमाणुओं के साथ एक ही तल पर होता है। कार्बन के तीन अन्य परमाणुओं के साथ एक ही तल पर होता है, एक तीन परमाणु से जुड़ा होता है के साथ एक ही तल पर होता है, जिससे षटकोणीय व्यूह मिलता है। तो यहाँ पे देखिए, ये जो व्यूह मिल रहा है वो कैसा मिल रहा है, षटकोणीय मिल रहा है। कुछ इस तरीके से देखिए, षटकोणीय मिल रहा है, ध्यान से देखिए। और इनमें से एक आबंध द्विआबंधी होता है, जिसके कारण कार्बन की संयोजकता पूर्ण होती है। ग्रेफाइट की संरचना में षटकोणीय तल एक दूसरे के ऊपर क्या होते हैं, व्यवस्थित होते हैं। यहाँ पे हमारे पास हीरे की संरचना आप लोग देख लीजिए, हीरे की संरचना है, एक ग्रेफाइट की संरचना है, और यहाँ पे सी सिक्सटी बक मिस फिट फिटर फुलेरिन की संरचना, इस संरचना को भी आप लोग देखिए। इन दो विभिन्न संरचनाओं के कारण ही हीरे एवं ग्रेफाइट के भौतिक गुण अत्यंत भिन्न होते हैं। जो हीरा है, जो ग्रेफाइट है, इसके जो गुणों में भिन्नता है, इनकी जो विभिन्न संरचना है, इनकी विभिन्न संरचनाओं के कारण ही है, जबकि उनके जो रासायनिक गुणधर्म हैं वो एक समान होते हैं। हीरा अब तक का ज्ञात सबसे अधिक कठोर पदार्थ है। अगर सबसे अधिक कठोर पदार्थ की बात की जाए तो सबसे अधिक कठोर पदार्थ कौन सा है? हीरा है। सबसे अधिक कठोर पदार्थ हीरा होता है। सबसे अधिक कठोर पदार्थ कौन सा होता है? हीरा होता है। इसको आप लोग दिमाग में उतार लीजिए। जबकि ग्रेफाइट चिकना तथा फिसलनशील होता है। पिछले अध्याय में आपने जिन अधातुओं के बारे में अध्ययन किया, उनके विपरीत ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। ग्रेफाइट क्या होता है? विद्युत का सुचालक होता है। इस बात को आप लोगों को ध्यान से समझना है। ये धातु नहीं है, फिर भी विद्युत का क्या होता है? सुचालक होता है।
अर्थात इसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट, कार्बन की जो सर्वतोमुखी प्रवृत्ति है, कार्बन की सर्वतोमुखी प्रवृत्ति को हम लोग स्टडी करेंगे, इसको आप लोग पढ़ लेना। आगे पढ़िए, कार्बन की सर्वतोमुखी प्रकृति। विभिन्न तत्वों एवं यौगिकों में हमने इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी द्वारा सहसंयोजी आबंध का निर्माण देखा। अभी अभी हमने देखा कि जो भिन्न भिन्न प्रकार के तत्व हैं, इन तत्वों एवं यौगिकों में हमने इलेक्ट्रॉनों की जो साझेदारी है, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी द्वारा सहसंयोजी आबंध का निर्माण देखा। हमने सरल कार्बन यौगिक, किसकी? सरल कार्बन यौगिक, जैसे मीथेन की संरचना भी अभी अभी हमने देखी, मीथेन की संरचना भी देखी। अध्याय के आरंभ में हमने देखा कि कितनी वस्तुओं में कार्बन पाया जाता है। वस्तुतः हम स्वयं भी कार्बन के यौगिक से बने हुए हैं। अगर हम लोग अपनी बात करें या आपकी बात करें तो हम और आप भी किसके बने हुए हैं? कार्बन के बने हुए हैं। हाल ही में रसायन शास्त्रियों द्वारा सूत्र सहित ज्ञात कार्बन यौगिकों की गणना की गई है, जो लगभग कई मिलियन आंकी गई। कितनी है? कई मिलियन आंकी गई है। कार्बन जो यौगिकों की संख्या कई मिलियन है। अन्य सभी तत्वों के यौगिकों को एक साथ रखने पर भी जो अन्य दूसरे तत्व हमारे हैं, दूसरे तत्वों के जो यौगिक हैं, अगर दोनों को एक साथ रखें तो दोनों को एक साथ रखने पर भी इनकी संख्या उन सबसे कहीं अधिक है। अगर कार्बन के यौगिकों की बात करें और जो हमारे दूसरे तत्व के यौगिक हैं, दूसरे तत्व के जो यौगिक हैं, इनको अगर हम लोग साथ रखें तो जो इसके यौगिकों की संख्या है वो सबसे बहुत अधिक है। आगे देखिए, ऐसा क्यों कि यह गुणधर्म केवल कार्बन में ही मिलता है? ऐसा क्यों है कि ये जो गुणधर्म है सिर्फ और सिर्फ कार्बन में ही मिलता है, किसी और तत्व में नहीं? ऐसा आप लोग सोचिए। सहसंयोजी बंध की प्रकृति के कारण, इसकी जो प्रकृति होती है सहसंयोजी बंध बनाने की, इसकी इसी प्रकृति के कारण कार्बन की बड़ी संख्या में यौगिक बनाने की क्षमता होती है। इसका कारण क्या है? क्योंकि जो कार्बन है वो सहसंयोजी बंध बनाता है। सहसंयोजी बंध बनाने की इसकी इसी क्षमता के कारण जो कार्बन है वो ज्यादा से ज्यादा यौगिक बनाने की क्षमता रखता है। कार्बन में कितने कारक देखे गए हैं? दो कारक देखे गए हैं। पहला कार कैटेनेशन होता है, श्रृंखलन होता है। श्रृंखलन क्या है इसको भी हम लोग स्टडी करते हैं स्टूडेंट।
समझिए आप लोग चीजों को समझते चलिए। देखिए कार्बन में कार्बन ही के, कार्बन में कार्बन के ही अन्य परमाणुओं के साथ आबंध बनाने की अद्वितीय क्षमता है, जिसमें बड़ी संख्या में अणु बनते हैं। इस गुण को क्या कहते हैं? श्रृंखलन कहते हैं। श्रृंखलन क्या होता है? कार्बन में कार्बन के ही, कार्बन में कार्बन के ही अन्य परमाणुओं के साथ आबंध बनाने की अद्वितीय जो क्षमता होती है, जिससे बड़ी संख्या में अणु बनते हैं, कार्बन के इस गुण को श्रृंखलन यानी कि कैटेनेशन कहते हैं। इन यौगिकों में कार्बन की लंबी श्रृंखला, कार्बन की विभिन्न शाखाओं वाली श्रृंखला अथवा वलय में व्यवस्थित कार्बन भी पाए जाते हैं। साथ ही कार्बन के परमाणु, साथ ही कार्बन के परमाणु एक, द्वि अथवा त्रिबंध आबंध से जुड़े हो सकते हैं। सिंगल बॉन्ड भी हो सकता है, डबल बॉन्ड भी हो सकता है और ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है। कार्बन परमाणुओं के बीच केवल एक ही आबंध से जुड़े कार्बन के यौगिक संतृप्त यौगिक कहलाते हैं। अगर हम लोग संतृप्त यौगिकों की बात करें तो संतृप्त यौगिक क्या होते हैं? देखिए संतृप्त यौगिक क्या होते हैं? कार्बन परमाणुओं के बीच केवल एक, जैसे कार्बन का हमारे पास कोई परमाणु है और इनके बीच जो बॉन्डिंग हो रही है वो सिंगल बॉन्ड है, ठीक है, सिंगल बॉन्ड है, एक आबंध है, तो एक लिख लीजिए एक आबंध, सिंगल बॉन्ड, एक आबंध। कार्बन कई परमाणुओं के बीच, कार्बन परमाणुओं के बीच केवल एक आबंध से जुड़े कार्बन के यौगिक संतृप्त यौगिक कहलाते हैं। द्वि अथवा त्रि, अगर डबल बॉन्ड बन रहा है या ट्रिपल बॉन्ड बन रहा है तो असंतृप्त यौगिक कहलाते हैं। इसको भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। अगर सिंगल बॉन्ड है यानी कि एकल बंध है, एक आबंध है तो संतृप्त यौगिक होगा। दो बॉन्ड है यानी कि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड है तो असंतृप्त यौगिक कहलाते हैं। कार्बन में जिस सीमा तक श्रृंखलन का गुण पाया जाता है वह किसी और तत्व में नहीं मिलता है। यानी कि कार्बन ऐसे ऐसे आप लोग देखोगे ना, बहुत लंबी श्रृंखला बनाता चला जाता है और ये जो गुण है वो किसी दूसरे, देखिए इस तरीके से कार्बन बॉन्डिंग बनाता है। ऐसे ऐसे आपको बहुत लंबी श्रृंखला मिलेगी। भी आप लोग स्टडी करोगे इसके बारे में, आगे की क्लासेस में भी आप लोगों को इसके बारे में अच्छे से स्टडी करने को मिलेगा। अभी जितनी बात यहाँ पे समझनी है आप लोग उसी को समझते चलिए।
अभी आप लोग इतना समझिए कि कार्बन यौगिकों में जिस सीमा तक श्रृंखलन का गुण पाया जाता है वह किसी और तत्व में नहीं मिलता है। सिलिकॉन हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाते हैं जिनमें सात या आठ परमाणुओं तक की श्रृंखलन हो सकती है, लेकिन यह यौगिक अति अभिक्रियाशील होते हैं। कार्बन कार्बन आबंध अत्यधिक प्रबल होता है। अगर कार्बन कार्बन आबंध बन रहा है तो एक ऐसा आबंध बनेगा, अत्यधिक प्रबल आबंध बनेगा। इस बात को आप लोग समझते रहिए। इनके बीच की जो बॉन्डिंग होगी वो बहुत ही प्रबल बॉन्डिंग होगी। अतः यह अस्थाई अतः यह अस्थाई होता है। कैसा होता है? अस्थाई होता है। फलस्वरूप अनेक फलस्वरूप अनेक कार्बन परमाणुओं के साथ आपस में जुड़े हुए अनेक यौगिक प्राप्त होते हैं। सेकेंड नंबर क्या है? चूंकि कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? चार होती है। अतः इसमें कार्बन के चार अन्य परमाणुओं, कार्बन के कितने अन्य परमाणु? कार्बन के चार अन्य परमाणुओं, कार्बन के चार अन्य परमाणुओं अथवा कुछ अन्य संयोजक तत्वों के परमाणुओं के साथ आबंधन की क्षमता होती है, जैसा कि oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, chlorine तथा अनेक अन्य तत्वों के साथ कार्बन के यौगिक बनते हैं। अगर कार्बन के यौगिकों के बनने की बात करें तो जो कार्बन के यौगिक हैं वो किसके किसके साथ बनते हैं? ऑक्सीजन के साथ, हाइड्रोजन के साथ, नाइट्रोजन के साथ, सल्फर, क्लोरीन और अनेकानेक अन्य तत्व भी हैं जिनके साथ कार्बन क्या करता है? यौगिक बनाता है। फलस्वरूप ऐसे विशेष गुण वाले यौगिक बनते हैं जो अणु में कार्बन के अतिरिक्त उपस्थित तत्व पर निर्भर करते हैं। आगे देखिए स्टूडेंट्स, अधिकतर अन्य तत्वों के साथ कार्बन द्वारा बनाए गए आबंध अत्यंत प्रबल होते हैं। अधिकतर अन्य तत्वों के साथ, यानी कि जो दूसरे तत्व हैं, दूसरे तत्वों के साथ अगर कार्बन की बॉन्डिंग हो रही है, ठीक है, अदर समझिए एलिमेंट है, अदर एलिमेंट के साथ इसकी बॉन्डिंग हो रही है, तो वो भी क्या होते हैं? अत्यंत प्रबल होते हैं, जिनके फलस्वरूप ये यौगिक अतिशय रूप में अस्थाई होते हैं। कैसे होते हैं? अस्थाई होते हैं। कार्बन द्वारा प्रबल आबंधों के निर्माण का एक कारण इसका छोटा आकार भी है।
जो कार्बन का आकार होता है कैसा होता है? छोटा होता है। और कार्बन द्वारा जो प्रबल आबंधों के निर्माण का एक कारण क्या है? इसका छोटा आकार भी है। इसके कारण इलेक्ट्रॉन के सहभागी युग्मों को नाभिक मजबूती से पकड़े रहता है। यानी कि जो कार्बन है, कार्बन का आकार कैसा होता है? छोटा होता है। आकार छोटा होने के कारण ये जिस भी तत्व से बॉन्डिंग साझेदारी करता है, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करता है, तो उसके जो इलेक्ट्रॉन है, यानी कि जो साझेदारी के इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसका जो नाभिक होता है आकार छोटे होने के कारण बहुत तेजी के साथ पकड़े रहता है, जिससे क्या होते हैं, अस्थाई होते हैं। युग्मों को नाभिक मजबूती से पकड़े रहता है। बड़े परमाणुओं वाले तत्वों से बने आबंध की तुलना में अत्यंत दुर्बल होते हैं। जो बड़ा वाला होगा उसकी तुलना में अगर बात करें तो बड़े परमाणु वाले तत्वों से बने जो आबंध होते हैं, इनकी तुलना में अत्यंत क्या होते हैं, दुर्बल होते हैं। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। स्टूडेंट्स आप लोग आगे पढ़िए। यहाँ पे कुछ जरूरी जानकारी दी गई है, आप लोग इस जानकारी को भी पढ़ लीजिए। क्या आप जानते हैं? पढ़िए। कार्बन में पाए जाने वाले दो विशिष्ट लक्षणों चतुःसंयोजकता और श्रृंखलन से बड़ी संख्या में यौगिकों का निर्माण होता है। कार्बन के वैलेंसी कितनी होती है? चार होती है। इसके कारण और श्रृंखलन से बड़ी संख्या में यौगिकों का निर्माण होता है। अनेक यौगिकों के अकार्बनिक परमाणु अथवा परमाणु के समूह विभिन्न कार्बन श्रृंखलाओं से जुड़े होते हैं। मूल रूप से इन यौगिकों को प्राकृतिक पदार्थों से प्राप्त किया गया था। किससे प्राप्त किया गया था? प्राकृतिक पदार्थों से। तथा यह समझा गया था कि कार्बन यौगिक अथवा कार्बनिक यौगिक केवल सजीवों में ही निर्मित हो सकते हैं। अर्थात यह माना गया कि उनके संश्लेषण के लिए एक जीवन शक्ति आवश्यक थी। 1828 में फ्रेडरिक ओहलर ने अमोनियम साइनाइड से यूरिया बनाकर इसे असत्य प्रमाणित किया, लेकिन कार्बाइड, कार्बोनेट तथा बाइकार्बोनेट लवणों के अतिरिक्त सभी कार्बन यौगिकों का अध्ययन अभी भी कार्बनिक रसायन के अंतर्गत होता है।